नमस्कार में अर्पिता, डिडी बिहार में आप सभी दर्शुकों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज़ादी के अमरत महोस्तों के उपलक्ष में मैथ्रिय कॉलेज ओफ एजुकेशन एंड मैनेजमेंट में जिवा उस्तों कारिक्रम का आयोजन हो रहा है इस कारिक्रम में भाशन, कविता, लेखन, चित्रकला और मुबाइल फोटोग्राफिय प्रतियोगिता आयोजित हो रही है उसके आपको कुछ जलकियां भी दिखाएंगे साथी आपको बता दे कि यहाँ पर सांस्कृतिक प्रस्तुतियां भी हो रही है तो चलिए उसके जलकियां भी आपको दिखाते हैं मेरे सिड़ पे हाथ धरो मा ग्यान की जोती जगा देना ग्यान की जोती जगा देना बीना वादिनी ग्यान की देवी अपनी दया बड़ सा देना मेरे सिड़ पे हाथ धरो मा ग्यान की जोती जगा देना ग्यान की जोती जगा देना अजू बैसाली नगरिया नीहाल सकियां अपना MCM में अले किन महमान सकियां मन मोहे मुखे राचंदान सोहे मत्रवा मन मोहे मुखे राचंदान सोहे मत्रवा देखी देखी पूछे सकिके छातिन सकियां जूगे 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 जियू सब आती थी सकियां जूगे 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 जीओं सब आती थी सखिया अपना MCM में अलेखिन में हमान सखिया अपना SCM में अलेखिन में हमान सखिया आज हम लोग के लिए गर्व की बात है देश अपने आजादी का जो अमरित महत्सों मना रहा है साथ ही G20 की अध्यक्षता करने का भारत को इस बार मिला है भारत G20 की अध्यक्षता कर रहा है इस आउसर पर हम आप लोग को सुखामना देते हैं, बदाई देते हैं और एक आगरह आप लोग से करते हैं आप यूबा हैं आप जिस तरफ बढ़ेंगे देश भी उसी ओर बढ़ेगा आप अच्छे नागरिक बनेंगे देश के लिए कुछ करेंगे तो निश्चित तोर पर प्रधान मंत्री आदर्निय नरेंद्र मोदी जी का यह सोच कि इस सदी में देश पुना विस गुरूबनें मेरा यह मानना है किसी भी परतियों की तामें पार्टिसपेट करना इस मूर इंपॉर्टेंट जीत और हार जो है वो सेकंडरी चीज़े हैं प्राइमरी चीज़े हैं कि पार्टिसपेट करें आप सबी लोग तो आप जितने भी यहां पर परतिवागी हैं जो इस meeting hall में यहां पर conference room में उपस्ते थें सभी को मेरी तरफ से जिला परशाशन की तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा जो country है जो nation है इंडिया जो है एक युवा country है मलब युवा देश है जिसमें कि जो युवा वर्ग है उसकी सबसे एक महतपूर्ण भागिदारी होनी चाहिए किसी भी society को आगे ले जाने के लिए किसी भी समाज को आगे बढ़ाने के लिए युवा का एक बहुत ही महतपूर्ण योगदान रहता है हम लोग अक्सर बात करते हैं demographic dividend की आप में से कुछ बच्चों ने पढ़ा भी होगा कि demographic dividend की क्या बात होती है उसका क्या concept है उसका concept मैं आपको समझा देता हूँ जैसे अब इमानिया विदायक जी भी बोल रहे थे कि जो विरासत में हम लोगों को चीज़े मिलती है उसको आगे तक बढ़ाने के लिए ताकि जो next generation है उसको हम लोग कैसे hand over कर सकते हैं बिना उसको disturb किये इस विरासत को continue करने के लिए जो demographic dividend है जो यूआ वर्ग है उसका एक बहुत important रोल है यूआ वर्ग को जब तक ही हम लोगों का इतियास नहीं पता होगा जब तक हम लोगों का present नहीं पता होगा तब तक वो अपने future की planning नहीं कर पाएगा participation is more important it is key element rather than winning or losing वो तो चलता रहता है में कार्या है कि participate करना अपनी तरफ से 100% देना और जो एक बात बोलते हैं sportsmanship spirit के साथ में लिमिट्स of the game में या फिर जो भी आपके साथ participation हो रहा है उसमें देना अब इसकी वजह क्या इसके फायदा क्या है कि कुरिकलम के साथ साथ जो एक्स्ट्र कुरिकुलर है जिसको हम लोग बोलते है holistic development Hindi में सरवांगीड वीकास अत्यां तावशक है personality development के लिए आ हरफन मौला जिसे हम लोग के हैं all-rounder उसको बनाने में इस तरह के प्रोग्राम्स बहुत जरूरी हैं आप लोग को ना केवल अपने एक्स्ट्र कुलर के एक्टिविटीस और अपने टेलेंट दिखाने का प्रेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं बलकि आगे चलने के लिए रास्ता बन जाएगा आप जिदर चलेंगे रास्ता बनाएंगे सफलता आपके कदम चुमें आप इस देश के भावी नहीं वर्तमा निवा हैं इसलिए कुछ ऐसा रचिये कुछ ऐसा खेल रचो साथी गुपाल सिंग नेपाली ने कहा था कि जवानी जिनके जिनके पास जमाना उनका उनका दास लेकिन आप ऐसे करतवे करिये इस देश के लिए जिससे इस देश का भारत का नाम रौसन हो और विश्व गुरू बनने की प्रक्र रखना एक बड़ी चुनोती है हम अपने विरासत को बचाएं अपनी भाशा पर गर्व करें हमारे साथ कारिक्रम के आयोजग श्वेता सिंग जी इनसे बाच्चीत करते हैं यह जो पूरा कारिक्रम हो रहा है आजजादी का अमरत महस्तों के उपलक्ष में जिवा उत्सव कार सरकार के द्वारा आज मैंत्रे कॉलेज उफ एडुकेशन और मानेजमेंट में युवा उत्सव का कारिक्रम आयोज़ित किया गया है इस कारिक्रम का थीम अम्रित काल के पंचपरंट से हैं जिसमें भारी संख्या में युवा ने भाग लिया है इसके अंतरगत हम प्रतियो राजिस तर पर रिप्रेजंट करेंगे और वहां भी अगर वहां चैनीत होते है थो उनको नैशनल लेवल पे भी खुद को वैर्शाली जी और को मौटिवेट करेंगी नहरु युवा के इंद्रवाशाली अफकॉस एक प्लाटफॉर्म दे रही है युवाओं को हमारी युवा मंडल होते हैं जो गाउ में होते हैं तो हम ग्रामीन युवाओं से लेके शहरी युवाओं तक सभी को एक प्लाटफॉर्म दे रहे हैं जो उनमें hidden talents हैं जो एक्स्रा करिकुलर अक्टिविटीज हैं उनको अपने एक यहाँ पर प्रस्तुत करें और एक प्लाटफॉर्म दे रही हैं नहरु युवा के इंद्रवाशाले जिसके थूँ वो अपने आपको रिब्रेजेंट करके आगे बढ़ सकते हैं इसके लिए मैं सभी प्रतिभागियों को आयोजक स्थल मैत्रे कॉलेज ओफ एजुकेशनल मानेजमेंट सभी हमारे निरनायक मंडल के सदर से सभी प्रतिभागी गन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देती बिरासत पर गर्व से पहले हमें बिरासत सब्द को जानना होगा बिरासत सब्द का अर्थ होता है जो हमें पुडवजों से धरोहर के रूप में प्राप्त हुई हो ये उन स्वतनता सेनानियों से है जिन्होंने मुझे आजा दी अंग्रेजों की गुलामी जैसे जंजीरों से मुक्त करवाया है जिसके लिए उन्होंने अपने प्राणों तक की आहूती दे दी आज भारत जब सुपरपावड बनने के योड अग्रिसर हो रहा है उसके पहले हमें अपने उस बिरासत को संजोने एवं संडक्षित रखने के लिए तत पर रहना होगा जिसके बूते आज हम इस मुकाम तक पहुचे है ये देश ये उस दौर की बिरासत को सोटी है जब हम फिरंगियों के फेरे में फसे थे तब हम एक सब्द आया था रंग दे बसंती चोला जिसकी एक आवाज से पूरे टोले के टूले उमराते थे कि देश भक्त से ही देश की जान है देश भक्त से ही देश की मान है हम उस देश के हैफुल यारो इस देश का नाम हिंदुस्तान है इस देश का नाम हिंदुस्तान है कि हमारे आस-पास किसी भी कोने हमारे याद्टों के वीतर अगर गुलामी का कोई भी अंसा है तो उससे मुक्ती पाना और इसे हर हाल में हमें मुकती पानी ही होगी यह हमारी दूस्रे प्रांच सकती है मित्रों ची से पराण सक्ती है अपने विरासत पर गड़ु करना हो उपर क्योंकि यह वही विरासत है जो कभी भारत को स्वर्नीम काल दिया तो कभी सवाया अनुकूल परिवर्तन करने की यादत रखता है इसलिए हमें अपने विरासत पर भी गठर करना होगा चौती प्राद सक्ति है वो भी इतना ही महत्पपुर्ण है क्योंकि चौती प्राद सक्ति है एकता और एक जुटटा हमारी 130 करोर डैश्वास्यों एकता और एक जुटटा होनी चाहिए हमें जात से धर्म से उपर उठकर दस के लिए कुछ करना होगा यह हमारी चौधी प्राण सकती है मिibilidad कर्ट प्राण सकती है और सबसे बढ़ा प्राण सकती है नागरिकों का कर्तब्या मैं फुरे देशवासिप हर एक नागरिकों को अपने कर्तब्य को समझना होगा और देश को आगया लेकर के चलना होगा यह है हमारी अमरीत काल के पंच प्रान 15 अगस 2022 की बात है कि दिन सुनेहरा हसी थी शाम और लाल किले से हुआ एलान पंच प्रन का मिला गयान उस पर हम सब हो कुर्बान हमारे आधर्निय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पांच प्रन हमें दिये थे उन पांच प्रनों में पहले प्रन पे मैं जो यह अगली पंक्ती रख रहा हूँ कि पहला प्रन हमारा हो हम सारे देशवासियों का जो पहला प्रन हो कि पहला प्रन हमारा हो क्या हो तो पहला प्रन हमारा हो और विक्सित भारत प्यारा हो हमारे भारत को विकास करना यह हमार परधान मंत्री जी के द्वारा दिये गए प्रण की पहली परण थी दूजे परण में परधान मंत्री जी ने बताया था कि दूजे परण में याद हो दूजे परण में याद हो क्या याद हो तो दूजे परण में याद हो कि सोच समुच्य आजाद हो यानि हमारी सोच में ज एक पर्द के रूप में समोधित करने की कोशिश की है कि त्रीतिय परण वो पर्व हो तो कैसा पर्व हो तो त्रीतिय परण वो पर्व हो कि विरासक पे अपनी गर्व हो हम हिंदुस्तानियों को हम भारतियों को अपनी विरासक पे गर्व होना चाहिए चौथा परन जो के बहुत ही मात्योपुर्ण ने हमारे पर्दान मंत्री जी ने हमें दिया है और इस परन को ही अगर हम अपना ले तो भारत देश को तरक्की करने से कोई नहीं रोख सकता और वो दिन दूर नहीं है जब दुनिया के बड़े बड़े देश हमारे भारत देश के आगे नत्मस्तक होंगे तो चौथा परन जो है कि चौथा परन अटूट हो कही न देश में फूट हो अगर हम आपस में एक होकर रहेंगे एक जुटता की ताकत को अपनाएंगे तो किसी देश की ताकत नहीं है कि वो भारत को नीशे करने की कोशिश करे बलके भारत उससे गती पे जाएगा कि तमाम देश भारत के आगे नत्मस्तक होंगे पांचवा और अंतिम परण जो है उसके लिए मैंने जो पंक्तियां लिखी है कि अंतिम परण ये करना है अंतिम परण ये करना है तो अंतिम परण में क्या करना है हम सारे नागरिकों को क्या करना है तो अंतिम परन ये करना है करतव पर मर मीटना है हमारा जो करतव मिला है उसे पुलग बेने के लिए हम अपने आपको मिटा देंगे और जब तक हमारे देश को विकास नहीं हो जाए हमारा देश अमेरिका और जिसी भी बड़े देशों से आगे और कंदे से कंदा मिला करना प कर दो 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 कर कर दो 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 कर यहां पर सांस्कृतिक प्रस्तुतियां भी हो रही है तो चलिए उसके जल्कियां भी आपको दिखाते हैं कोहे हिंदुष्तान कोसनीर जिकर के टुकडा कोहे हिंदुष्तान पीजान हावे हो अमर सांस्क पीजान हावे हो स्वर्ग बनोले अपना हाथे धर्तिपो भगवान इजान हावे हो अमारी सान हावे हो तू दर दर जो कर खाएगा ऐसा कोरा मचा दे कि दे हब गतरे गतारिया एक साथ चाहिंद बोलेले हिंदो मुसलमान एक साथ चाहिंद बोलेले हिंदो मुसलमान इजान हव्वे हो अमर सान हव्वे हो झाल झाल गुमर घंशोर मचावत आ मेरे रामा कियर रमा उमर घंशोर मचावत आ मेरे रामा कियर रमा उमर घंशोर मचावत आ मेरे रामा चल चल गे दन्या बढ़मतर तुरा पिटवा की खईो बढ़मतर चल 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 गे दन्या बढ़मतर तुरा पिटवा की खईो बढ़मतर जरा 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 देजी सकता हक आगे जी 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 आ तेनी भया के खोलू आंकी तेल आगे जी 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 आ जादू ने चल अभी है डन्या नजरी नै मारी है आई है अपने जन्मल डन्या तु आगे जी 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 आ अनकर खूत के नई काई रेगे जन्या भरी भर डिबिया तेल देबो तु आगे जी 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 आ भरी भर डिबिया तेल देबो तु आगे जी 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 आ हाँ उगही सूरज देव बिन पीन सर्वाँ अरग के रे बिरवा, पूजन के रे बिरवा हो बड़ की पूकारे देव दुनु कर जुरवा अरग के रे बिरवा, पूजन के रे बिरवा हो सामा के नचलली, भूजी संसहेली हो ओ भाईया जी आओ, ओ जुग जुग जी आओ सामा के नचलली, भूजी संसहेली एरिनू पैरिनू मी मुच्छी के फेकब, भैया के ओही पाहार साम चके बासंगे भसाइब, गंगा जी के धार हो ओ जुग जुग जी आओ, ओ भैया जी आओ सामा के नचलली, भूजी संसहेली हमर भैया चकवा भैया, हमर भैया बढ़का भैया पटना से आवे हो हाथ में सोना के लोटा पानी से पूछावे हो हाथ में सोना के लोटा पानी से पूछावे हो साम चक, साम चक, अभी हाए, अभी हाए साम चक, साम चक, अभी हाए, अभी हाए साम चक, अभी हाए, आभी हाए, अभी हाए मेननो वाले, त्थेरा मन का प्या ला, हिलकाई मदोशाला, मेरा चैन रें मैं अपने साथ ने गया मैंनो वाले ले, मैंनो वाले ले, मैंनो वाले ले, छेरा मन का प्याला, छलकाई मदूशाला, फेरा चैन रहन, नैन अपने साथ ले गया अजाली के अमरित महस्तों के अंतरगत आयोजित इस कारिक्रा में युवाउ ने एक से बढ़कर एक जो प्रस्तुतियां दी, जो युवाउ ने अपनी प्रतिभा दिखाया, उससे लगता है कि देश का भविश्य वाकई में बहुत जादा उज्वल है हमारी कोशिश यही है कि ऐसी प्रतिभाओं को हम आपके सामने लेकर आए यहाँ पर तमाम युवाउ जो मौजूद थे उनकी प्रस्तुतियों से उम्मीद करते हैं कि आपको भी बहुत कुछ सीखने को जरूर मिला होगा आज का युवा कल का भविश है देश के निर्मार में देश के भविश को उज्वल बनाने में इन युवाउं का बहुत जादा योगदान रहने वाला है जितने भी युआ यह कारिक्रम देख रही हैं वो भी ऐसी कोशिष जरूर कर सकते हैं तमाम ऐसे प्रयास कर सकते हैं जिससे समाज में हमारे देश में ऐसी उदाहरर प्रस्तुतों की लोग भी कहें कि वाकई में भारत का युआ है इससे सीखना चाहिए तो चलिए फिलाल इस कारिक्रम में इतना ही दूर दरशन बिहार के साथ अपना प्यार बनाए रखिए मुझे दीजी इज्वासत नमस्कार